मामा जी, आपने लाडली लक्ष्मी योजना और लाडली बहना योजना ज़्यादा सामाजिक परिवर्तन या आर्थिक परिवर्तन लाने के विचार से शुरू की थी?
मेरे दिमाग में बात थी कि अगर स्त्रियों को, बहनों को बराबरी का अधिकार देना है तो उनका सामाजिक सशक्तिकरण, उनका शैक्षणिक सशक्तिकरण, उनका आर्थिक सशक्तिकरण और उनका राजनीतिक सशक्तिकरण करना पड़ेगा। सामाजिक सशक्तिकरण का उदाहरण है लाडली लक्ष्मी जैसी योजना, या जो मैंने कहा, देखिए एक दर्द देखा बहनों की जिंदगी में, जैसे मैंने देखा कि मजदूर बहन, हम लोग राजस्थान में भी देखते होंगे, कई घंटे काम करती थी और कई बार बेटा बेटी को जन्म देने के दो दो दिन पहले तक काम करती थी, और बेटा बेटी को जन्म देने के बाद आठ दिन भी आराम नहीं करती थी और फिर खेतों में मजदूरी शुरू कर देती थी, बेटा बेटी को खेत की मेड़ पर रख देती थी या घर छोड़ देती थी। तब मेरे मन में आया कुछ करो, तो एक योजना बना दी कि बेटा बेटी के जन्म के पहले चार हजार और जन्म के बाद बारह हजार रुपया उस बहना के खाते में डालेंगे, ताकि वो अपने बच्चे को ठीक से दूध भी पिला सके और दो महीने कम से कम घर रह के आराम भी कर सके। ऐसी एक के बाद एक राजनीतिक सशक्तिकरण। तो मुझे लगा कि महिलाएं घर में ही रहती हैं, चुनाव कौन लड़ेगा, लोकतंत्र में तो जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा यह शासन माना जाता, महिलाओं की भागीदारी क्यों नहीं? तो स्थानीय निकाय के चुनाव में पचास परसेंट रिजर्वेशन हमने सबसे पहले madhya pradesh ने दिया। आधी सरपंच बहनें होंगी, आधी मेयर बहनें होंगी, आधी जिला पंचायत के अध्यक्ष बहनें होंगी। और जब हमने ये किया तो बड़ी संख्या में बहनें चुन के आई और सरकार चलाने का काम करने लगी।